एआई और टेक्नोलॉजी का जमाना है और इस टेक्नोलॉजी से 21वीं सदी में बेहतरीन आविष्कार किए जा रहे हैं। वहीं एक और आविष्कार ने सबको चौंका दिया है, जहां पवन पुत्र बजरंगबली आसमान में उड़ते नजर आए। यकीन ना हो तो आप वीडियो में खुद देख सकते हैं। वीडियो में जो आप देख रहे हैं ये सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। आपने टीवी और फिल्मों में Hanuman Ji को हवा में उड़ते कई बार देखा होगा, लेकिन पवन पुत्र के इस वीडियो ने लोगों को हैरान कर दिया है। Hanuman Ji को उड़ता हुआ देखकर लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई। भीड़ का आना भी वाजिब था, क्योंकि अब तक हम सब ने Ramayan समेत शास्त्रों में इस बात का जिक्र सुना है कि Hanuman Ji हवा में उड़ते थे, लेकिन अब उन्हें सच में उड़ते हुए देख लोगों को हैरानी हुई है। दरअसल वायरल वीडियो में Hanuman Ji की मूर्ति को ड्रोन की मदद से उड़ाया जा रहा है। इस वीडियो को देखने से ऐसा लगता है कि मानो खुद Hanuman Ji की हवा में उड़ान भर रहे हों। Hanuman Ji की मूर्ति को एक बड़े ड्रोन से फिट कर दिया गया है, जिसमें छह पंखे लगे हुए। ड्रोन में लगे पंखों की मदद से ही उन्हें उड़ाया जा रहा है। वीडियो को देखने से मालूम चलता है कि मूर्ति काफी बड़ी है, मगर ड्रोन उसे आसानी से हवा में उड़ा रहा है। जैसे ही Hanuman ड्रोन हवा में ऊपर जाते हैं, लोग धार्मिक नारे लगाने लगते हैं। इस वीडियो पर हजारों ने कमेंट भी किए हैं। दावा किया जा रहा है कि यह वीडियो छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर का है, जहां दशहरा समारोह के दौरान Hanuman की मूर्ति को ड्रोन से जोड़कर उड़ाया गया। जब लोग विज्ञान और धर्म को साथ जोड़कर इस वीडियो की सराहना कर रहे हैं, वहीं वीडियो को धड़ल्ले से शेयर भी किया जा रहा है। 21वीं सदी में इस तरह के इन्वेंशन ने जिंदगी को काफी आसान बना दिया है। वहीं टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल धार्मिक कार्यों में भी किया जाने लगा है। यूं तो कई बार ऐसा हुआ है कि अगर धार्मिक प्रयोग हो जाए तो विज्ञान और धर्म के बीच बहस छिड़ जाती है, लेकिन इस बार इस प्रयोग की सराहना की जा रही है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar.